लालू प्रसाद यादव ने EVM के साथ छेड़छाड़ के आरोप चुनाव आयोग से जांच की मांग की है। राष्ट्रीय जनता दल प्रमुख लालू प्रसाद यादव ने EVM के साथ छेड़छाड़ के आरोप में बहुजन समाज पार्टी की प्रमुख मायावती का साथ दिया है। साथ ही लालू प्रसाद यादव ने इस मामले की चुनाव आयोग से जांच की मांग की है। लालू प्रसाद यादव ने पत्रकारों से कहा, जो मायावती ने कहा है उसकी चुनाव आयोग द्वारा जांच की जानी चाहिए। यह सब जानते हैं कि EVM गुजरात में बनाई जाती हैं, इसलिए EVM के साथ छेड़छाड़ को इनकार नहीं किया जा सकता। जांच की मांग का समर्थन करते हुए लालू यादव ने कहा, हमने पहले भी इस बारे में चुनाव आयोग में शिकायत की है, इसको लेकर प्रदर्शन भी किए हैं। चुनाव आयोग ने हमें भरोसा दिया था कि असली चुनाव से पहले हर बूथ पर मॉक पोल करवाया जाएगा, ताकि सभी पार्टियां यह सुनिश्चित कर सके कि EVM मशीनें सही चल रही हैं या नहीं। मुझे नहीं पता कि यूपी में मॉक पोल हुए थे या नहीं। उत्तर प्रदेश में समाजवादी पार्टी के लिए प्रचार करने वाले लालू प्रसाद यादव ने मांग की है कि जिन EVM मशीनों में मतगणना हुई है उन्हें सुरक्षित रखा जाना चाहिए और चुनाव आयोग को इनकी जांच करनी चाहिए कि इनमें कोई तकनीकी खामी है या नहीं। यूपी में चुनाव नतीजों पर लालू प्रसाद यादव बोले, समाजवादी पार्टी और कांग्रेस लोगों को कम्युनिकेट करने में कामयाब नहीं हुई और भाजपा ने झूठे वादों से लोगों को बहकाया है। बता दें, मायावती ने भाजपा पर EVM से छेड़छाड़ करने का आरोप लगाया था। उन्होंने आरोप लगाया था कि EVM पर लोगों ने चाहे किसी भी दल का निशान पर बटन दबाया हो, लेकिन EVM ने सिर्फ भाजपा को ही वोट दिया। उन्होंने प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और भाजपा अध्यक्ष अमित शाह को चुनौती दी है कि अगर उनमें हिम्मत है तो वो यूपी विधानसभा चुनाव रद्द कराकर फिर से चुनाव कराएं। मायावती ने कहा कि अगर मोदी और अमित शाह दूध के धुले हैं तो बैलेट पेपर से फिर से चुनाव करा लें, सही स्थिति सामने आ जाएगी। इसके साथ ही मायावती ने कहा कि उन्होंने इस बारे में चुनाव आयोग को पत्र लिखा है कि लोगों को अब EVM मशीन में भरोसा नहीं रह गया है। मायावती के साथ ही हरीश रावत ने भी EVM के साथ छेड़छाड़ का आरोप लगाया है। हरीश रावत ने सीधे तौर पर तो आरोप नहीं लगाया, लेकिन संकेत उनका वही था। उन्होंने कहा कि मैं मोदी क्रांति और EVM चमत्कार का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं। उम्मीद है आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा। इस वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें और हाँ, सबसे ज़रूरी बात, हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नीचे लाल रंग के सब्सक्राइब बटन को अभी दबाएं और हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।